नमस्कार, आप देख रहे हैं SKP live news. रशिया ने यूक्रेन पर हमला कर दिया है। इस हमले के बाद भारतीय छात्रों के यूक्रेन के अलग अलग शहर में फंसे होने से जहां परिजन चिंतित दिखाई दे रहे हैं, वह छात्र भी अब डरे हुए दिखाई दे रहे हैं। जहां एक और टरनोपिल शहर से रोमानिया की ओर भारतीय स्टूडेंट आज खुशी खुशी बस में बैठकर इस उम्मीद में थे कि उनकी वतन वापसी अब जल्द हो जाएगी, किंतु रोमानिया बॉर्डर पर पहुंचने के बाद स्टूडेंट की खुशी काफूर हो गई। रोमानिया बॉर्डर पर हजारों की संख्या में स्टूडेंट पहुंचे हुए हैं। रोमानिया बॉर्डर पार नहीं करने दी जा रही है, जिससे छात्र बॉर्डर पर ही खड़े हैं। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि हजारों की संख्या में छात्र रोमानिया की बॉर्डर पर खड़े दिखाई दे रहे हैं। यह तस्वीर रोमानिया की बॉर्डर से ही धार के छात्र अमन यादव ने अपने परिजनों को भेजी है। अब परिजनों की चिंता और ज्यादा बढ़ गई है। हालांकि बताया जा रहा है कि सुबह तक रोमानिया की बॉर्डर खोल दी जाएगी। देखिए खबर SKP live news पर।